हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरे YouTube channel my kitchen recipe में स्वागत है। तो चलिए आइए आज कुछ नया बनाते हैं, वो है chicken maharani. देखने में जितना लजीज और खाने में उतना ही स्वादिष्ट। नान, पराठा, फ्राइड राइस, पुलाव किसी के साथ भी बड़े आराम से खा सकते हैं और बनाने में बहुत ही आसान है। तो चलिए देख लेते हैं कि chicken maharani बनाने के लिए क्या-क्या चीज़ें लगेंगे। मैंने यहाँ पे दो लेग पीस लिए हैं, लगभग 600 ग्राम की दो लेग पीस है। आप चाहे तो कम या फिर ज़्यादा ले सकते हैं। इसे हम बड़े-बड़े टुकड़ों में कट कर लिए हैं और लेग के साइड को मैंने डीप कट कर लिए हैं। दही लिए है 100 ग्राम, इसे आप स्किप नहीं कर सकते। दो टी कटोरी, कुछ कसूरी मेथी, कुछ काजू, दो हरी मिर्ची को मैंने कट कर लिए हैं, 10 लहसुन, एक इंच अदरक, इसे पेस्ट बनाना पड़ेगा तो पेस्ट बना लिए हैं। कुछ हरा धनिया, कुछ ब्लैक पेपर, इसे पाउडर बनाना पड़ेगा। इसका पाउडर बड़े आराम से मार्केट में अवेलेबल मिल जाते हैं, बट घर में पाउडर बनाना बहुत अच्छा होता है। और लिए है वन टेबल स्पून साबुत धनिया, वन टेबल स्पून साबुत जीरा, वन टेबल स्पून साबुत सौंफ, चार सूखी मिर्ची। आप चाहे तो सूखी मिर्च की जगह चिली फ्लेक्स भी ले सकते हैं। एक प्याज को मैंने चार टुकड़ों में कट कर लिए हैं और दो हरी मिर्ची, इसे पेस्ट कर लीजिएगा। तो देखिए मैंने पेस्ट कर लिए हैं। अढ़ाई सौ ग्राम प्याज, इसे मैंने कट कर लिए हैं, आप चाहे तो कम कर सकते हैं। और तेल, नमक, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, chicken maharani बनाने के लिए ये सारी चीज़ें लगेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम chicken को मैरिनेट कर लेते हैं। chicken को मैरिनेट करने के लिए chicken में ऐड कर देंगे दही, हरी मिर्ची, ब्लैक पेपर पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये मैंने एक चम्मच ऐड किए हैं। अब ऐड करेंगे प्याज हरी मिर्च पेस्ट, हम यहाँ पे वन टेबल स्पून ऐड करेंगे। इसमें हम ऐड कर देंगे डेढ़ टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। बाकी पेस्ट हम ग्रेवी बनाने टाइम ऐड करेंगे। कुछ हरा धनिया, स्वाद अनुसार नमक। सारी चीज़ों को हम chicken के साथ अच्छी तरह से मैरिनेट कर लेंगे। दो घंटे तक इसे कवर करके रख देंगे। अगर आपके पास टाइम ना हो तो आप दो घंटे की जगह एक घंटे भी रख सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर कोशिश कीजिएगा कि ज़्यादा टाइम लेकर ये recipe बनाने का। ज़्यादा देर तक ऐसे रखने से chicken में मसाले का फ्लेवर बहुत अच्छे आते हैं। chicken को मैरिनेट करने के बाद इसमें हम ऐड कर देंगे कुछ कसूरी मेथी, इसे हम chicken के साथ मिला लेंगे। तो चलिए दूसरी ओर हम chicken का मसाला रेडी कर लेते हैं। सूखे कढ़ाई में साबुत मसाले को हम गर्म कर लेंगे। एक से दो मिनट तक हमें करछी को चलाना है, इसे ज़्यादा लाल नहीं करना है। गैस को रखिएगा लो और मीडियम के बीचों बीच। वैसे ये हल्का सा लाल हो गया है, अब इसे हम निकाल लेंगे कढ़ाई से। इन साबुत मसाले को हम पाउडर बना लेंगे। इधर दो घंटे हो गए हैं, chicken को हम फिर से मिक्स कर लेंगे।
इसी कढ़ाई में हम डाल देंगे हाफ कप तेल। तेल गर्म हो जाने के बाद इसमें हम डाल देंगे कट की हुई प्याज। इसे हमें गोल्डन ब्राउन करके फ्राई कर लेना है। तो देखिए प्याज को मैंने गोल्डन ब्राउन करके फ्राई कर लिए हैं। अब इसमें हम ऐड कर देंगे पेस्ट की हुई प्याज और हरी मिर्ची, जिसको मैरिनेट करते टाइम बचा के रखे थे। और डालेंगे वन टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। सारी चीज़ें अच्छी तरह से फ्राई हो गई हैं। अब इसमें हम डाल देंगे chicken. chicken को लो टू मीडियम फ्लेम में कवर करते हुए हमें कुक करना है और बीच बीच में चलाते जाना है। आप सोच रहे हैं कि chicken में हम हल्दी कब डालेंगे, तो मैं बता देती हूँ कि chicken में हल्दी हमें नहीं डालना है, इसे बिना हल्दी में ही बनाना है। आप सोच रहे हैं कि कैसा बनेगा, खाने में कैसा लगेगा, इतना मत सोचिए, विश्वास कीजिए आप ये recipe आंखें बंद करके स्टेप बाय स्टेप बनाइए, खाने में बहुत अच्छा लगेगा। मैं सच बता रही हूँ, ये chicken maharani खाने में बहुत ही tasty है, एक बार ज़रूर बनाइएगा। पहले जो मैंने साबुत मसाले का पाउडर बनाए थे उसे हम आधा chicken में डाल देंगे, बाकी आधा हम बाद में ऐड करेंगे। इस chicken के साथ कुछ खाने के लिए एक recipe मैंने ऊपर आई बटन पे दे दिया है, आप चाहे तो वहाँ से देख सकते हैं या फिर आप डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं, वहाँ पर मैंने उस वीडियो का लिंक दे दिया है। एक बार नमक चेक करके देख लीजिएगा, फिर नमक ऐड कर दीजिएगा। मैंने चेक करके देखे हैं chicken में नमक कम है, इसीलिए थोड़ा और नमक ऐड किए हैं। अब कुछ काजू और दूध को हम ग्राइंडर मशीन में पेस्ट बना लेंगे। अब पेस्ट की हुई काजू और दूध chicken में डाल देंगे। इसे मिला लेंगे एक से दो मिनट तक और ऊपर से साबुत मसाला पाउडर डालेंगे, इसे मिला लेंगे। तो देखिए हमारा chicken बन के तैयार है और देखिए ये कितना लजीज लग रहे हैं, मेरे मुंह में तो पानी आ रहा है। तो एक बार chicken maharani बनाना तो बनता है। और एक लाइक कर दीजिएगा। chicken maharani को डेकोरेट करने के लिए ऊपर से कुछ धनिया पत्ते छिड़क दिए हैं और कुछ ब्लैक पेपर, ताकि ये दिखने में और भी अच्छा लगे। तो आज के लिए मैं वीडियो यहीं पे ख़त्म करती हूँ। मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए my kitchen recipe के साथ जुड़े रहिए।